हेला एवरीबन आएम अंश्य अगरवाल आए होप आप सभी की कैट की प्रिप्रेशन बहुत अच्छी चल रही है और आज हम लोग कैट 2019 स्लोट 2 का फोर्थ सेट सॉल करेंगे ठीक है बहुत इजी तरीके से इसका सॉल्यूशन बताऊंगा और बहुत अलग टाइप का यह कोश्यन है तो ध्यान से इसका सॉल्यूशन देखिएगा काफी इजी तरीके से हम लोग समझाएंगे और हाँ आप से एक बाद शेयर और कर कि अभी हमें काइट 300 लॉंच किए 24 आर्स भी नहीं हुआ है ना और काफी सारे अनेक्सपेक्टेड रिजल्ट्स हमें मिलना चालू हो गए तो आपको भी अगर पर्चस करना है तो जल्दी से कर सकते हैं इसके एक शॉट में में डिटेल बता देता हूं 17 अक्टूबर को हम लोग पूरे इसके 10 वीडियो प्रोवाइट करेंगे हैना डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दिया है पूरा डिटेल में देख लिजेगा हैना 16 अक्टूबर तक जो प्राइज है 16 अक्टूबर तक इसका प्राइज से रहेगा 1000 रूपीस और 17 अक्टूबर के बाद ये प् मिल जाएंगे ठीक है तो वीडियो लाष्ट तक देखें तो लाष्ट में भी आपको टिटेल समझ जाएंगे अब ये क्वेश्चन देख लेते हैं 3 डॉक्टर्स B, K और W है ना अपने इनिशल्स ले लेते हैं B, K & W विजट पर्टिकुलर प्लेनिक Monday to Saturday Monday से Saturday जाते हैं तो जाते हैं तो शी पेशेंट ठीक है, B, C, C, पेशेंट पर 10 मिनिट्स, B का टाइम के 10 मिनिट्स एंड चार्ज कितने 100 रुपीज तो डॉक्टर B जो हैं 10 मिनिट्स देखते हैं और इनका चार्ज क्या 100 रुपीज तो के जो हैं, के के बारे में देख लेजें 15 मिनिट्स और 200 रुपीज 15 मिनिट्स देखते हैं पर पेशेंट रुपीज तो चार्ज इनका 200 रुपीज तो डॉक्टर W जो हैं 25 मिनिट्स एंड 300 रुपीज यह 25 मिनिट्स देखते हैं पर पेशेंट और इनका चार्ज है 300 रुपीज ठीक है, यह हमें दिया हुआ है ठीक है, the clinic has 3 rooms, number 1, 2, 3, 3 rooms है, 1, 2, 3, और assigned to 3 doctor as per following table, तुम 1, 2, 3, Monday and Tuesday को Dr. B, फिर K, फिर W को 1, 2, 3 मिलेंगे, Wednesday Thursday को W, B, K, then Friday Saturday को K, W, B, ठीक है, इतना हमने पड़ लिया, ठीक है, यहां से समझेगे, बहुत अच्छा कुश्य है, clinic 9 a.m. से 11.30 a.m. तक ही open रहती है, तो कितने 2 आर, 30 मिनिट, 2 आर मतलब 120 मिनिट, प्लस 30, मतलब 150 मिनिट क्लिनिक ओपन है, ठीक, आगे पढ़ते हैं, on arrival, each patient is handed a number token indicating their position in the queue, starting with token number 1 everyday, हर दिन token number 1 से starting होगी, as soon as any doctor becomes free, the next patient in the queue enters the emptied room for consultation, यहां जेसी कोई भी room empty होगा, patient उसमें चले जाएगा, if at any time, more than one room is free, then the waiting patient enters the room with the smallest number, smallest number मतलब, मानलो तीनो room खाली हैं, तो patient जाएगा room number 1 पे, मानलो 2 और 3 खाली हैं, है ना, तो patient जाएगा room number 2 पे, ठीक है, for example, if the next two patients in the queue have token number 7 and 8, if room number 1 and 3 are free, then patient token number 7 room number 1 में जाएगा, token number 8 वाला room number 3 में, यह उन्होंने समझा दिया पूरा, अचा यह उन्होंने पूरा explain किया, कहीं से कुछ ऐसी conditions नहीं डाली कि हम set को solve कर पाएं, ठीक है, मतलब यह उस तरीका का question है, कि पर question पढ़के हमें at a time सोचके, फिर इसका answer देना पड़ेगा, clear है, इसे question exam में आखरी में attempt करना, क्योंकि चलो easy होगा तो जल्दी हो जाएगा, लेकिन पढ़ते से ही तो हमें पता नहीं चलने वाला कि आगे questions क्या आने वाले, तो अगर questions tough रहे तो यह question कापी देड़ लगा देंगे और अगर फिर नहीं बने, तो पूरा हमारा selection ही खत्रे में पड़ जाएगा, ठीक है, तो इसे question थोड़ा आखरी के लिए छोड़ देना चीज़िए, फर्ट question, what is the maximum number of patients that the clinic can cater on any single day, पहला question बहुत ज़्यादा ही जीता, देखो 150 minutes है, तो Dr. B जो है, वो 10 minutes per patient में देते हैं, तो 150 by 10, 15 patients को ये देख सकते हैं, Dr. K की बात करें, तो 150 by 15, हिता आजाएगा 10, 10 patients को ये देख सकते हैं, Dr. W की बात करें, तो 150 by 25, 25 is the 150 होता है, 6 patients को ये देख सकते हैं, 31 patients को maximum एक दिन में देखा जा सकता है, तो पहला question, within 30 seconds आप लगा सकते हैं, Option B, clear है, ये तो बहुत ज्यादा आसान था, ठीक है, अगला, second question, The queue is never empty on one particular Saturday, Saturday की बात हो रही है, Which of the three doctors would earn the maximum amount in consultation charge on that day, ठीक है, देखो, अगर clinic free ही नहीं है, तो Saturday हो चाहे Monday, हर doctor ने अपना maximum time दिया होगा, मतलब पूरे time वो busy रहे होंगे, तो ये question भी within one minute solve कर सकते थे, अब देखो, doctor B की अभी हमारी बात ही 15 patients को देख सकते maximum, per patient अगर ही 100 ले रहे हैं, तो 15 into 100 कर दो, 1500 income होगी doctor B की, 200 into 10 कर दो, 2000 rupees income होगी, doctor K की, 6 into 300 कर दो, 1800 income होगी, doctor W की, सबसे ज़्यादे income किसकी दिख रहे है, ये doctor K, तो शुरू के ये जो दो question थे, ये दोनो question आप से within one minute हो जाते, लेकिन इत्ती अच्छी LR भी cat में नहीं आती कि सारे question easy देदे, तो आगे के question में इन्होंने थोड़ी सी condition डालके, थोड़ा सा confuse करने की कोशिश की हो, तो चलो, आगे के questions देखते हैं, ये दो questions के लिए जो chat बना है, इसको रफ कर दे, और LRDI के इतने easy solutions या अगर आपको डर लग रहा हो, तो आप हमारा LRDI का video code भी purchase कर सकते हैं, description पर maths और LRDI के video code की link है, ठीक है, तो अगर आपको लगता है, आप इतने सारे videos देख सकते हो, LRDI के आप मान के चलो, एट्टी अप्रॉक्स वीडियोज होंगे, है ना, ओ maths के 130 के अप्रॉक्स वीडियोज है, तो अगर आपको लगता है, इसा आप वीडियोज आप देख सकते हैं, Monday, Monday से Friday मतलब ये तीन अरव अगर, कॉलम के साब से हमें चैट बनाना पड़ेगा, ठीक है, arriving at 8.50 a.m., 9 बजे के पहले ही आ रहे हैं ना, before 9 a.m. आ रहे हैं, on each of the 3 days, his token number was 13, इनका token number जो है 13 है, ये ना, on which day he at the clinic for the maximum duration, किस दिन ये लोग क्लिनिक पे maximum duration के लिए होँगे, ठीक है, तेको इस टाइब का question है, अब एक question के लिए बहुत सारी मेनद करने की ज़वरत नहीं रहती, तो इसको आप छोड़ना था, अगर time कम हो, तो छोड़ सकते थे, लेकिन अभी हम लोग solve करेंगे, इत्ता भी कोई लेंद भी नहीं है, है न, डॉक्टर वी का time क्या है, 10 minute, then 15, वो डवलू का क्या है, 25 minutes, मान लेते मंडे की ही बात करें, तो 13 तीन का token number है, क्लिनिक तो 9 बज़े खुलेगी, तो, B, A, डवलू, ये तीन डॉक्टर है, ठीक है, B का time है, अच्छा, patient तो काफी, तो देखो, 9 बज़े से ही, तीनो room में, ये 1 है, फिर ये room number 2, ये room number 3, ये 10 minute में देखते हैं, 15 minute में, और ये 25 minute में, अब देखना, क्लिनिक खुलते से ही, पहले तो 3 patient चले गए होंगे, तो, अब 9 10 पर ये free हो गए, तो 9 10 पर जैसे ये free हुए, 9 10 से 9 20, ये कौन सा patient आ जाएगा, 4th, 9 15 से, 9 15 पर ये window खाली हो गई हो, 9 15 से 9 30, ये patient, ये तो अभी भी खाली है, अब 9 20 पर ये free हो गए, 9 20 से 9 30, ये 6th patient आ जाएगा, है ना, 9 25 पर ये खाली हो गया होगा, 7th patient 9 25 से, 9 50 तक आ गया, 7th, clear है, और 8th patient ये कौन 9 30 पर दोनों विंडो खाली है, तो 8th 9 30 से 9 40 में चले आएगा, 9 30 से 9 40 में 8, और 9 30 से 9 45 में, 9th patient चले आएगा, अभी भी ये दोनों ही विंडो खाली दिख रहेंगे, तो 9 40 से 9 50 में, कौन आ जाएगा, 10th patient, 9 45 से, 10, ये आ जाएगा, 11th patient, अब देखो, 12 और 13 की बात आने वाली है, और ये दोनों विंडो 9 50 पर खाली है, विंडो 3 और विंडो 1, अगर अब यहीं पर पूरा अगर दिमाग नहीं लगाना, guessing भी करनी है, तो अब ध्यान से देखना, 11 patients आ चुके हैं, अब आएगी 12 और 13 की बारी, ठीक है, तो गूपन नमबर 12 का में, तो 12 को विंडो नमबर 1 पर बेजोगे, 13 का जादा है, तो 13 को आप इधर बेजोगे, है ना, अब देखो, विंडो नमबर 3 में ही, उसको 25 मिनिट लगेंगे, और उसने कहा था, कि maximum उसको रहना है, मतलब क्लिनिक में, तो 25 से maximum तो कुछ होई नहीं सकता, क्योंकि बाकी दोनों डॉक्टर तो, 10 और 15 मिनिट के लिए ही है, तो विंडो वन ये टू में जाता, तो हमें आगे और केस बनाने की जूरत पड़ती है, वेगिन अगर 13 नमबर डारेक्ट उसका, 25 मिनिट वाली विंडो पर जा रहा है, ठीक है, तो मंडे को सबसे ज्यादा टाइम, मिश्टर सिंग बिताएंगे होस्पिटल में, आउप्शन B, क्लियर हैं? अगला, अगले के लिए उपर का चैट थोड़ा सा फिरटा देते हैं, चीशन में आगई, बहुत अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चन आते हैं, मज़ा आज़ा है, अथी सॉल्व कर जो, है ना? लाश्ट क्वेश्चन का भी, सॉल्वेशन ध्यान सी समझ लेजिएगा, अच्छा क्वेश्चन है वो भी, ठीक है? अच्छा क्वेश्चन का लाश्ट तक वेट मत कीजिएगा, कि 17 के बाद ही लेंगे जबरन, आपको उसका एश्यू होगा, थस्डे में W, B, K, थस्डे में हम क्या लिख लें? W, फिर B, और फिर K, W, B, K, W का टाइम कितना है? 25 मिनिट्स, B का टाइम था 10 मिनिट्स, K का टाइम था 15 मिनिट्स, ठीक है, क्वेश्चन एक बार पढ़ लेते हैं, फोट क्वेश्चन क्या है? On slow Thursday, only 2 patients waiting 9 a.m. 9 a.m. पे तोई patient थे, after the 2 patients keep arriving exact 15 minutes interval starting at 9.15 a.m. 9.15, 9.31 a.m. इसका मतलब है कि, हर 15 minutes के gap में, 2-2 patients आते रहेंगे हैं na, 2, 2, 2, 2, 2 करके patient आते रहेंगे, ठीक, then the total duration in minutes, when all the 3 doctors are simultaneously free, कौना है 3 doctors free हो जाएँ, है na, वो हमें time बताना है, चलो देख लेते हैं, तो देखो, 9 users लेश्चन है, तो पहला patient इनके पास चले गया 9 से लेके 9.25 तक ये भीजी हो गया दूसरा S के पास चले जाएगा B के पास तो 9 से लेके 9.10 तक ये भीजी हो गया अब 9.15 पे दो patient और आ जाएंगे तो 9.10 पे तो ये खाली हो चुके थे तो 3rd patient आ जाएगा 9.15 से 9.25 तक इनके पास शुरू में ये फ्री हैं लेकिन तीनों simultaneously free बोला था ठीक है फिर 9.15 से 9.30 तक ये भी डॉक्टर भीजी हो गया अब 9.25 से 9.30 तक ये दॉक्टर फ्री होंगे ये 9.25 से 9.30 तक ये दोनों free होंगे लेकिन तीनों simultaneously free बोला है तो तीनों नहीं क्योंकि 9.25 से 9.30 ये वाले दॉक्टर बीजी है अब 9.30 पे फिर से दो patient आ गया और तीनों window खाली है तीनों window खाली है मतलब जैसे शुरुवात हमने यहाँ पे की थी सेम प्रोसेस अब repeat होना चालू जाएगी फर्स्ट और सेकंड विंडो पे दो patient जाएंगे थर्ड खाली रहेगी मतलब तीनों डॉक्टर simultaneously एका second के लिए खाली हो पाएंगे 9.30 मतलब तो वो एक हो पाएगा लेकिन minor चींज तो में देखना नहीं है है ना तो तीनों doctor free नहीं हो पाएंगे ठीक है क्योंकि जैसे ही 9.30 होगा 102 आप इससे भढ़ जाएंगे ठीक है फिर ही cycle repeat होते है तो fourth का अंसर क्या था option c अगर आपकी इच्छा हो रही हो तो आप आगे और case बना के देख सकते हो लेकिन अगर cycle repeat होने लगे तो आगे के case बनाने की कोई भी ज़गरत नहीं होती है ठीक है तो उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा और हाँ cat 300 के बहुत positive response है अगर अभी तक आपने code को purchase नहीं किया है तो आप कर सकते हैं इसक्रीन पर आपको पूरी details दिख जाएंगी है ना आप पे करेंगे आपको 24 hours के अंदर confirmation mail मिल जाएगा ठीक है payment confirmation होते से पूरे वीडियो आप अपनी Gmail ID से ही देख पाएंगे और वीडियो हम लोग कव अवलेबल करवाएंगे आपको 17 अक्टूबर को 10 पीम के पहले ठीक है तो मिधे वीडियो समझ में आ रहे होंगे हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैंक्स वर वाचि वीडियो